Hello, welcome back to this uh, YouTube channel. So today student we are going to learn about of this uh, conservation of energy during free fall. ठीक है, तो पहले तो हम बात समझें कंजर्वेशन क्या है। तो कंजर्वेशन हमारे पास स्टूडेंट इसका मतलब हो गया that total energy of the system, total energy of the system will remain same, total energy of system will remain same, will remain same. या फिर आपने एक और केमिस्ट्री के अंदर डेफिनेशन पढ़ी होती है that energy can neither be created nor be destroyed but it is just converted from one to another form. ठीक है, तो इसलिए हमारे पास वो क्या हो जाती है, law of conservation of energy हो जाता है। ठीक है, तो हमारे पास यहाँ पर हम बात कर रहे हैं कि जो टोटल एनर्जी है सिस्टम की वो सेम रहेगी। जैसे यहाँ पर ड्यूरिंग free fall की अब हम बात कर रहे हैं, ड्यूरिंग free fall, ठीक है, ड्यूरिंग free fall जो हमारे पास मैकेनिकल एनर्जी है, मैकेनिकल एनर्जी कंजर्व्स, ठीक है, तो ये जो हमारे पास ड्यूरिंग free fall है वो जो मैकेनिकल एनर्जी है वो सेम रहती है। ठीक है, मतलब कि हर जगह पे एक बराबर रहती है। तो इसके लिए स्टूडेंट हमने क्या किया, ये सपोज कर लिया, ये मेरे पास ग्राउंड था, ये मेरे पास ग्राउंड था और यहाँ पर ये बॉल है। ठीक है, इस बॉल का मास है m और ये ए पोजीशन के ऊपर है और ये इस जगह पे एट रेस्ट है। ठीक है, एट रेस्ट। ठीक है, तो इसकी आ, मैं बात कर रहा हूँ at A position, at A, ठीक है, इसकी पोटेंशियल एनर्जी क्या होगी। तो इसके लिए मैंने लिखा कि भाई ये ग्राउंड से यहाँ पर ये एच हाइट के ऊपर था। ठीक है, तो इसलिए पोटेंशियल एनर्जी कितनी होगी इसकी, तो मास एम है, एच हाइट के ऊपर है, तो इसलिए एम जी एच, ये इसकी पोटेंशियल एनर्जी। लेकिन ये क्या है, एट रेस्ट, तो काइनेटिक एनर्जी क्या होगी इसकी, जीरो हो जाएगी। लेकिन हमने बोला था कि भाई मैकेनिकल एनर्जी जो टोटल एनर्जी है, ठीक है, उस बॉडी की, तो ये कितनी होगी, that it is potential energy plus kinetic energy, so which is equal to M G H. ठीक है, now this is that potential energy over there at point A and which makes this mechanical energy. तो प्रीवियस वीडियो के अंदर आपको ये चीज़ समझाई गई थी कि बॉडी के अंदर यहाँ पर काइनेटिक एनर्जी जीरो है, तो ओनली पोटेंशियल की वजह से ही टोटल एनर्जी बन रही है। ठीक है, now let us suppose over there student, अब हम ये सपोज कर रहे हैं ये बॉडी नीचे की तरफ फॉल कर रही है, ये नीचे की तरफ फॉल कर रही है, तो नीचे की तरफ फॉल कर रही है, जैसे मान लो यहाँ पे मोमेंटरली मैं बात कर रहा हूँ, रुकी नहीं है ये, लेकिन मोमेंटरली जैसे मैंने फोटो ले लिया मान लो यहाँ जैसे गिरती हुई बॉडी का, ठीक है, तो ये बी पोजीशन है, तो ये क्या कर गया यहाँ से कितना नीचे आ गया, ये एक्स नीचे की तरफ आया, तो ये इस जमीन से कितना ऊपर हुआ ये, अब आप ये देखो कि ये पहले 50 किलोमीटर था, अगर 30 किलोमीटर ये वापस आ गया तो कितना रह गया? 50 माइनस तीस, ट्वेंटी, यानी कि एच माइनस एक्स ये इतना ऊपर होगा अब ज़मीन से, ठीक है? तो इसलिए हमारे पास यहाँ पर पोटेंशियल एनर्जी क्या होगी इसकी? तो potential energy height above the ground कितनी है? तो ये है एच माइनस एक्स, ये हाइट अबव द ग्राउंड. अब उसमें क्या काइनेटिक एनर्जी ज़ीरो है? So we are looking that it is not zero, ये ज़ीरो नहीं है, ठीक है, क्योंकि यहाँ पर वो फॉलिंग कंडीशन में है, तो इसलिए इसके पास कोई ना कोई काइनेटिक एनर्जी, वेलोसिटी तो है ही, ठीक है। तो इसलिए हमारे पास यहाँ पर मैंने लिखा कि इसकी क्या होगी काइनेटिक एनर्जी उस जगह पे half of m v square होगी, लेकिन वेलोसिटी नहीं हमें पता, ठीक है। तो इसलिए आप क्या करोगे, यहाँ पर तो वो एट रेस्ट था, ठीक है, तो initially it was at rest, velocity निकालनी है मुझे, इनिशियली रेस्ट के ऊपर था और फाइनली ये क्या कर रहा है, इसकी वेलोसिटी जो है वो हमारे पास फाइनल वेलोसिटी, तो ये कितनी बन रही है मेरे पास, v बन रही है, ठीक है, ये मैंने सपोज कर लिया v, ठीक है। और एसेलरेशन, क्योंकि नीचे गिरती हुई बॉडी है तो उसकी एसेलरेशन किसके बराबर होती है, ड्यू टू ग्रेविटी के बराबर होती है, ठीक है। और कितना डिस्टेंस इसने मूव किया है यहाँ पे, तो डिस्प्लेसमेंट इसने जो करी है वो हमारे पास है x के बराबर, ठीक है। तो इसलिए स्टूडेंट क्या हो गया, जो फार्मूला आप यूज़ कर लो फिर, क्योंकि हमने वेलोसिटी निकालनी है तो इसलिए आप फार्मूला यूज़ कर लो third equation of uniform acceleration motion, third equation of uniform accelerated motion, uniform accelerated motion, ठीक है। तो क्या है हमारे पास थर्ड इक्वेशन, तो थर्ड इक्वेशन कहती है that it is v square minus u square is equal to two A S, ये थी, ठीक है। अब ये नीचे की तरफ बॉडी फॉल कर रही है तो ए किसके बराबर, जी के बराबर, यू किसके बराबर, ज़ीरो, तो इसलिए क्या बना v square minus zero is equal to two g, distance कितना मूव किया उसने, एक्स, तो इसलिए we square की वैल्यू क्या आ गई, टू जी एक्स आ गई, और वी की वैल्यू क्या आ गई, आ, वो आप under of two g x लिख सकते हो, ठीक है। तो इसलिए we square की वैल्यू है ये हमारे पास। तो काइनेटिक एनर्जी का फॉर्मूला क्या बना, it is one by two m v square, v square मतलब कि टू जी एक्स, तो ये चीज़ कट हुई, तो जिससे क्या बन गया m g x, it is that kinetic energy, ठीक है, ये काइनेटिक एनर्जी वहाँ पर बनी। तो देयरफॉर मैकेनिकल एनर्जी क्या बनेगी, तो ये kinetic energy plus potential energy, kinetic energy I m g x, और पोटेंशियल एनर्जी कितनी थी यहाँ पर बी के ऊपर, m g h minus x, h minus x. तो इसलिए जब ये दोनों चीज़ें ब्रैकेट में मल्टीप्लाई करेंगी तो हमारे पास क्या हो जाएगा, m g x plus m g h minus m g x, ये चीज़ ये चीज़ कट हुई, जिससे क्या हो गया, मैकेनिकल एनर्जी हमारे पास एम जी एच के बराबर हो जाती है। It is that mechanical energy. तो बी के ऊपर भी उतनी ही मैकेनिकल एनर्जी है जितनी ए के ऊपर थी, ठीक है। तो इसलिए हमारे पास यहाँ पर जो मैकेनिकल एनर्जी है that means it is going to remain same अब हम क्या करते हैं, इसको थर्ड पोजीशन सपोज करते हैं, ये थर्ड पोजीशन ये जो बॉल थी वो ए से गिरती है, अब डायरेक्ट कहाँ पर पहुँच गई? डायरेक्ट पहुँची ये सी के ऊपर, ये सी के ऊपर पहुँची, ठीक है? तो जब ये सी के ऊपर पहुँची तो इसने कितना डिस्टेंस कवर किया? एच ठीक है? तो इसलिए अब हम बात करते हैं कि सी के ऊपर क्या उसकी मतलब कि उसके अंदर कोई पोटेंशियल एनर्जी होगी? ये ऑलमोस्ट टच कर रही है, इसने ग्राउंड को जस्ट छू छूना शुरू किया है, ऐसा नहीं कि उसने छू लिया और रुक चुकी है, ठीक है ना, don't take that one, ठीक है। अगर ऐसा लोगे तो, तो फिर आपके पास पोटेंशियल एनर्जी भी खत्म कर रहे हो आप, काइनेटिक एनर्जी भी खत्म कर रहे हो, इसलिए वो नहीं सपोज करना। आपने सपोज क्या करना है, it is about to touch the ground, ठीक है। तो इसलिए अगर यहाँ पर अबाउट टू टच है तो एट सी उसके पास क्या क्या एनर्जी होंगी, so this I am taking over here at C, ठीक है। सो ओवर here diagram मैं दोबारा से बना रहा हूँ, यहाँ से ये ग्राउंड के ऊपर आ जाती है ये चीज़, इस चीज़ को सी बोला हमने, ये ए पोजीशन थी, ए एच डिस्टेंस अब कवर करके करके आ रही है, ठीक है। तो एट सी की मैं बात कर रहा हूँ तो यहाँ पे पोटेंशियल एनर्जी मेरे पास स्टूडेंट क्या हो जाएगी, जीरो हो जाएगी, क्योंकि हाइट तो है ही नहीं ग्राउंड से ऊपर, ऑलमोस्ट ग्राउंड को छू रही है, ठीक है। और उसकी काइनेटिक एनर्जी हमारे पास क्या होगी, one by two M V square, है ना। तो इसलिए हमारे पास यहाँ पर एम we square, तो जो we square की वैल्यू क्या थी हमारे पास, ठीक है, वो क्या लिखते थे हम, टू जी, वो जो डिस्टेंस आप कवर कर रहे हो, देखो यहाँ पे क्या लिखी थी, यहाँ पे लिखी थी टू जी एक्स, तो ये क्या कर रही थी, एक्स डिस्टेंस यहाँ पे कवर कर रही थी ना, ए से बी तक का कितना डिस्टेंस कवर कर रही थी, एक्स, ठीक है। तो अब ये कितना डिस्टेंस कवर कर रही है, ए से सी तक, एच, ठीक है। तो इसलिए मेरे पास, मैं बस इस फार्मूले के अंदर ही चेंजेस कर रहा हूँ, ठीक है, ताकि आपके ऊपर ज़्यादा बर्डन ना पड़े उस चीज़ को बार बार याद रखने का, बार बार सॉल्व करने का, इसलिए शॉर्टकट है यहाँ पर ये V square equal to two G H हुआ। तो इसलिए काइनेटिक एनर्जी क्या बनेगी, that it is one by two that of M G H, तो ये टू से टू कैंसिल हुआ तो एम जी एच आ गया, तो kinetic energy is going to same, ठीक है। तो इसलिए काइनेटिक एनर्जी हमारे पास क्या हुई, at A at B at C is same everywhere. So thus we are going to say कि energy is going to remain constant, it is what law of conservation of energy. तो ड्यूरिंग free fall important है, ड्यूरिंग free fall जो एनर्जी है वो कंजर्व करती है। बस इसमें एक we square का फॉर्मूला ही आपको याद रखना पड़ेगा। जब एक्स हाइट गिरा तो टू जी एक्स, जब एच हाइट गिरा तो टू जी एच, ठीक है। तो आसान है और इसको वैल्यू को पुट करो, हमारे पास आंसर्स आ जाएँगे, ठीक है। So that's all in this video, thank you.